Hello everyone, welcome to JEE Pe Jeet series at LearnoHub. मैं हूं अद्रिज और मेरे साथ आप पढ़ रहे हो physics for JEE only at LearnoHub dot com, जहां पे आपको मिलते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी सारे चैप्टर्स के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं thermodynamics चैप्टर के पार्ट टू के कंसेप्ट्स को। इससे पहले पार्ट वन में हमने हीट ट्रांसफर को अच्छे से समझा है। अब हम फ़र्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics और उससे रिलेटेड कंसेप्ट को इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहला टॉपिक है zeroth law of thermodynamics. Zeroth law of thermodynamics क्या कह रहा है कि बहुत ही एक बेसिक सा, बहुत ही, आ, बहुत इंपॉर्टेंट सा, बहुत ही फंडामेंटल एक लॉ है। क्या कह रहा है Zeroth law? अच्छा, Zeroth law को समझने से पहले हम समझेंगे थोड़ा हीट एक्सचेंज के बारे में। किसके बारे में? हीट एक्सचेंज के बारे में। तो हमें क्या पता है कि हीट एक्सचेंज कब पॉसिबल है दो ऑब्जेक्ट के बीच में। सपोज ये ऑब्जेक्ट है ए, ये ऑब्जेक्ट है बी, ठीक है। दोनों के बीच में हीट एक्सचेंज या फिर हीट ट्रांसफर कब पॉसिबल है? जब दोनों अलग-अलग टेम्परेचर पे है, राइट। अगर, अ, द-, दोनों की सेम टेम्परेचर होगी तो हीट ट्रांसफर नहीं होगा, दोनों अलग-अलग टेम्परेचर में है तो हीट ट्रांसफर होगा। अब हीट ट्रांसफर किस तरफ होगा? हॉटर ऑब्जेक्ट से कोल्डर ऑब्जेक्ट के तरफ, ठीक है। तो हॉट ऑब्जेक्ट मैं सपोज करता हूं ए हॉट है, बी कोल्ड है, तो हीट ट्रांसफर जो होगी वो हॉट से कोल्ड होगी, राइट, हॉट से कोल्ड की तरफ होगी। ओके, अब देखो बात करते हैं कि जब ये हीट एक्सचेंज चल रहा है तो क्या हो रही है हॉट ऑब्जेक्ट में, क्या हो रही है हॉट ऑब्जेक्ट में, क्या हो रही है कि जब एक्सचेंज हो रहा है तो इसकी जो Internal Energy है जितनी भी, अब हॉट से वो धीरे-धीरे कोल्ड हो रही है, मतलब इसके Internal Energy क्या हो रही है, कम होते जा रही है। Internal Energy जो है डिक्रीज होते जा रही है। डिक्रीज कब हो रही है? जब ये धीरे-धीरे कोल्ड हो रही है, ठीक है, एनर्जी डिक्रीज हो रही है, राइट। कब? जब हीट एक्सचेंज चल रहा है तब। और अगर इसका उल्टा हो रहा है यानी कि को इसमें क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है Internal Energy, ठीक है, इसमें क्या हो रही है, Internal Energy इंक्रीज हो रही है। तो एक कुछ पॉइंट आएगा जब दोनों की टेम्परेचर जो है वो सेम हो जाएगी, मतलब हीट ट्रांसफर या फिर हीट एक्सचेंज, जो हीट एक्सचेंज हो रहा था वो अब नहीं होगा, राइट। उस केस में हम इसे कहेंगे क्या कि this two system are in thermal equilibrium.
अच्छा, थर्मल इक्विलिब्रियम को कौन डिटरमाइन करेगा? कौन बताएगा कि ये थर्मल इक्विलिब्रियम में है या नहीं? हमें पता कैसे चल रहा है कि हीट एक्सचेंज हो रहा है या नहीं? जब टेम्परेचर डिफरेंस है तो हीट एक्सचेंज होगा। थर्मल इक्विलिब्रियम मतलब दोनों की टेम्परेचर जो है वो सेम टेम्परेचर हो जाएगी, ठीक है, तब हम कहेंगे क्या, this two objects are in thermal equilibrium. तो ये था हीट एक्सचेंज के बारे में। अब Zeroth law of Thermodynamics क्या कहता है कि अगर दो ऑब्जेक्ट हो जिसे हम एडियाबैटिक वॉल से सेपरेट कर रखें। अच्छा, ये एडियाबैटिक वॉल मतलब क्या है कि इन दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में हीट ट्रांसफर नहीं हो रहा है, ठीक है। एडियाबैटिक वॉल मतलब इन दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में जो वॉल है, जो दीवार है, इसमें से कोई भी हीट ट्रांसफर नहीं हो रहा है। Adiabatic wall does not allow any heat transfer, no heat exchange, ठीक है। ये कौन? एडियाबैटिक। अब आता है दूसरा कि दोनों दो सिस्टम रखी गई है, एक है ए एक है बी, दोनों का सेपरेट किया गया है किससे? एडियाबैटिक वॉल से, ठीक है। और ये भी पूरा का और एक सिस्टम रखी गई है सी, जो कि एक डायथर्मिक वॉल से सेपरेटेड है। डायथर्मिक वॉल मतलब heat transfer is allowed, heat exchange is allowed, मतलब हीट एक्सचेंज हो सकता है। अब देखो कॉमन सेंस क्या कहता है कि ए और बी अगर एक दूसरे से सेपरेट किया गया है by diathermic wall, sorry adiabatic wall, मतलब इन दोनों के बीच में हीट एक्सचेंज नहीं हो रहा है, लेकिन ए और सी के बीच में हीट एक्सचेंज हो रहा है और बी और सी के बीच में भी हीट एक्सचेंज हो रहा है because they are separated by a diathermic wall. Okay, अब ये जो तीनों मिला के जो एक सिस्टम है इसको भी एक एडियाबैटिक वॉल से सेपरेट किया गया है फ्रॉम द सराउंडिंग, मतलब सराउंडिंग से, सराउंडिंग से कोई हीट एक्सचेंज यहां पे नहीं हो रहा है किसी भी सिस्टम, पूरे इस सिस्टम में सराउंडिंग से कोई हीट का लेना देना नहीं चल रहा है। ओके, तो हमें क्या समझ में आया कि तीन सिस्टम है, ए बी जो कि एक दूसरे से सेपरेटेड है और सी एक सिस्टम है जो कि दोनों से क्या है, जुड़ा हुआ है, जुड़ा हुआ इन द सेंस कि हीट एक्सचेंज हो पा रहा है। तो अब Zeroth law ये कहता है कि अगर A is in thermal equilibrium with C, A is in thermal equilibrium with C का मतलब है ए और सी की अगर टेम्परेचर सेम है, मतलब इसमें हीट एक्सचेंज नहीं हो रहा है, और नहीं हो रहा है मतलब कि हीट एक्सचेंज जितना होना था वो हो चुका, अब ये थर्मल इक्विलिब्रियम पे आ चुका है, ठीक है। And B is also in thermal equilibrium with C, तब क्या देखा जा रहा है, इसके बाद जब ऑब्जर्व किया गया तो ये पता चला कि A is also in thermal equilibrium with B and A और B both are in thermal equilibrium. मतलब ए अलग से सी से थर्मल इक्विलिब्रियम में है, बी अलग से सी से थर्मल इक्विलिब्रियम में है। अगर ऐसा कंडीशन हो रहा है तो देखा जा रहा है कि ए और बी दोनों ही आपस में थर्मल इक्विलिब्रियम में है। This is called zeroth law of thermodynamics. तो इस चैप्टर में पूरा डूबने से पहले हमें कुछ इंपॉर्टेंट Terms को ध्यान में रखना होगा, राइट right? तो जैसे हमारे पास ये तीन पहला इंपॉर्टेंट Terms आते हैं, जैसे कि system, surroundings and thermodynamic variables. तो पहली बात तो सिस्टम क्या है, एक सिस्टम हम कब कहते हैं? देखो हमने जब रोटेशनल मोशन पढ़ा था तब भी हमने सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स को जाना था। मतलब एक सिस्टम, एक ऑर्गेनाइजेशन या फिर एक जगह पे जहां पे बहुत सारे पार्टिकल्स एक साथ है, उसे हम कह रहे थे क्या सिस्टम। तो कुछ इसी टाइप का है कि एक मैक्रोस्कोपिक ग्रुप और macroscopic group of particles like atoms and molecules, जिसकी एक डेफिनेट प्रेशर, वॉल्यूम या फिर टेम्परेचर हम डिटरमाइन कर सकते हैं, उसे हम कहेंगे क्या सिस्टम, राइट। इस ग्रुप की एक डेफिनेट टेम्परेचर, प्रेशर या वॉल्यूम हम डिफाइन कर सकते हैं, राइट। अदर इसकी क्वांटिटीज को हम डिफाइन कर सकते हैं, तो इसे हम क्या कहेंगे, एक सिस्टम कहेंगे। और सराउंडिंग क्या हो जाएगी, इस सिस्टम के कुछ भी बाहर जो होगी वो क्या हो जाएगी, सराउंडिंग, ठीक है। तो देखो इस Thermodynamics में के चैप्टर में हम कुछ इस तरह का सिस्टम को कंसीडर करेंगे अगर हम गैस, अच्छा ये सिस्टम लेकिन तीनों टाइप की हो सकती है, तीनों मैटर में, मैटर की तीनों स्टेट्स में ये हम इसे कंसीडर कर सकते हैं, solid, liquid, gas. Generally thermodynamics में इस चैप्टर में हम गैस के बारे में जान रहे हैं। Thermodynamics मतलब गैस के ऊपर हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। Thermodynamics का मतलब क्या होता है, जो थर्मल हीट एक्सचेंज के बारे में जो फिजिक्स है, जो ब्रांच ऑफ फिजिक्स जो हीट एक्सचेंज के ऊपर या फिर थर्मल प्रॉपर्टीज का फ्लो, थर्मल फ्लो के ऊपर जो हम पढ़ रहे हैं उसे हम कह रहे हैं क्या, Thermodynamics, ठीक है। यहाँ पे हम कब किसकी बात करेंगे, गैसियस मैटर या फिर गैसियस स्टेट की बात करेंगे, राइट। तो Thermodynamics के पूरे चैप्टर में हम जो एक कंसिडर करके रखेंगे ना, वो ये पिस्टन एंड ये वाला सिस्टम हम कंसिडर करेंगे। पिस्टन मतलब क्या होता है, देखो ये रही इसके अंदर कुछ पार्टिकल्स ऑफ गैसेस, ठीक है, और इसे हमने आइसोलेट कर दिया। आइसोलेट का मतलब होता है क्या, आइसोलेट का मतलब होता है कि सराउंडिंग से इसे हमने अलग करके रखा है, ठीक है। इसके प्रेशर को हम इस पिस्टन को लाइक ऊपर नीचे मूव करके इसकी प्रेशर को घटा या बढ़ा सकते हैं।
साइमल्टेनियसली इसकी वॉल्यूम या फिर इसकी टेम्परेचर भी वैसे चेंज हो सकते हैं। टेम्परेचर को चेंज करने के लिए हम इसे नीचे से हीट कर सकते हैं। तो ये कुछ हमने एक इस तरह का एक सिस्टम हमने बना रखा है और इसी का आगे हम बहुत सारा यूज करने वाले हैं इस टाइप के सिस्टम का, ठीक है। तो अब देखो सिस्टम को क्या कैसे कहेंगे कि ये जो पिस्टन के अंदर जो गैस है ना, इसे हम मान लेंगे क्या सिस्टम। इसका बाहर की दुनिया से कोई लेना देना नहीं है। और बाहर की दुनिया क्या है उसे हम कहेंगे क्या, सराउंडिंग, ठीक है। सिस्टम एंड सराउंडिंग का जानना या फिर सिस्टम एंड सराउंडिंग का कंसेप्ट क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सिस्टम का सराउंडिंग से ऐसे हमने अलग कर रखा है कि इसका इससे कोई हीट एक्सचेंज नहीं हो रहा है, कोई भी यहाँ पे कोई भी फिजिकल प्रॉपर्टीज का या फिर कोई भी प्रॉपर्टी का एक्सचेंज नहीं हो रहा हो, ठीक है। ये होती है थर्मो सिस्टम एंड सराउंडिंग। समझ में आ गई बात। बात करते हैं थर्मोडायनेमिक वेरिएबल्स की। तो एक सिस्टम की जो वेरिएबल क्वांटिटीज है, जैसे कि इसकी प्रेशर, राइट, जिसे हम घटा या बढ़ा सकते हैं, वॉल्यूम, राइट, टेम्परेचर, ये सब क्या हो जाती है, थर्मोडायनेमिक वेरिएबल। सिर्फ इतना ही नहीं, इसके साथ साथ एंट्रोपी, Internal Energy, ये भी क्या है, थर्मोडायनेमिक वेरिएबल्स। लेकिन एंट्रोपी या फिर Internal Energy को हम प्रेशर, वॉल्यूम या टेम्परेचर के Terms में लिख सकते हैं। I hope ये तीन Terms क्लियर हो गए होंगे। अब बात करते हैं कुछ Thermodynamic प्रोसेसेस के बारे में, यानी कि जो एक सिस्टम अंडरगो करेगी सम प्रोसेस, इस टाइप के कुछ प्रोसेसेस यहाँ पे लिखे हुए हैं, जैसे कि isothermal, adiabatic, isobaric, isochoric, non cyclic, cyclic, और इसके अलावा भी एक होती है जैसे क्वासी स्टैटिक प्रोसेस। ये प्रोसेसेस जैसे कि Isothermal process की अगर मैं बात करूं तो ये वो प्रोसेस है जब एक सिस्टम को हीट किया जा रहा है, राइट, उसको सराउंडिंग के साथ, ये कोई सिस्टम है, ठीक है, इसको हमने बाहर से, सर अपने, अभी आप बोलोगे कि सर इसके पहले आपने कहा था कि सिस्टम और सराउंडिंग का कोई लेना देना नहीं है, मतलब हमने ये डिजाइन इस तरह से किया है कि सिस्टम और सराउंडिंग का कोई लेना देना नहीं हो, बट फिर भी यहाँ पे हमने एक लेयर ऐसा बनाई है जो इसके नीचे है, जिससे क्या है इसमें हीट ट्रांसफर हो सकती है। मतलब यहाँ पे मैंने एक गैस बर्नर रखा है और इस गैस बर्नर और अंदर में क्या है, सिस्टम में कोई गैस है, ठीक है। तो अगर मैं ये हीट करूंगा तो ये ऑब्वियसली गैस में कुछ चेंजेस आएंगी, राइट। तो यही जो चेंजेस है, यही जो प्रोसेस है, इसके बारे में हम समझेंगे Thermodynamics process में।
Isothermal process क्या होती है कि जो भी गैस में चेंजेस आ रही है, जो भी प्रोसेस हो रही है, उसमें क्या है, टेम्परेचर जो है वो अगर कांस्टेंट रहता है, मतलब जो थर्मोडायनेमिक वेरिएबल थी तीन P V T, pressure volume and temperature, जिसमें से प्रेशर एंड वॉल्यूम चेंज हो रहा हो बट टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट है, ठीक है। तो इस केस में हम क्या समझ सकते हैं कि PV equals to R T होती है, हमें पता है PV equals to R T for 1 gram of और 1 मोल ऑफ, uh, गैस के लिए, right. PV equals to that is the gas equation, ये हम जानते हैं PV equals to R T। तो अगर T भी कांस्टेंट है, R भी कांस्टेंट है, तो P and V is also constant, ये हम जान सकते हैं in case of isothermal expansion और in case of isothermal process. PV equals to constant मतलब कोई भी ऐसा प्रोसेस हो रहा हो जिसमें प्रेशर और वॉल्यूम चेंज हो बट टेम्परेचर चेंज ना हो, उसे हम कहेंगे क्या, Isothermal process. बात करते हैं Adiabatic Process की। Adiabatic Process में क्या हो रही है कि तीनों ही चेंज हो सकती है, प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर तीनों ही चेंज हो सकती है, लेकिन कोई हीट एक्सचेंज अलाउड नहीं होगा। Heat exchange is not allowed, ठीक है, heat exchange is not allowed. Okay, इस तरह का अगर कोई प्रोसेस हो जहां पे प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर भले ही चेंज हो रहा हो लेकिन हीट जो है वो चेंज नहीं, heat exchange from the surrounding is not allowed, ठीक है। इस तरह के हम कहेंगे क्या, Adiabatic Process. देखो हमने Zeroth Law में भी समझा था कि एडियाबैटिक वॉल से जब हम किसी चीज को, दो सिस्टम को सेपरेट कर रहे हैं, मतलब उसमें हीट एक्सचेंज नहीं हो रही है। ओके, अब बात करते हैं अगर इस टाइप का, अगर ऐसा Adiabatic Process हो तो उस केस में हम लिखते हैं P V to the power gamma equals to constant. अब ये गामा क्या है, वही coefficient of volume expansion, that is C P by C V हम लिख सकते हैं, राइट। इसे हम दिए थे नाम गामा, सीपी बाई सीवी को हमने गामा नाम रखा था। और इसको किस तरह से लिख सकते हैं, देखो T V to the power gamma minus one equals to constant, ठीक है। T V to the power gamma minus one equals to constant, इसे हम एडियाबैटिक के केसेस में लिख सकते हैं। ओके, एडियाबैटिक समझ आया और Isothermal समझ आया। अब ये देखो Isothermal process कब पॉसिबल है, जब कोई प्रोसेस बहुत ही स्लो चल रहा हो, वेरी स्लो प्रोसेस हो, तब इसे हम Isothermal उस केस में पॉसिबल हो सकता है। Adiabatic Process क्या है, क्विक प्रोसेस है, क्विक प्रोसेस है। Isothermal process का एग्जाम्पल क्या हो सकता है? तो Isothermal process के एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं melting of ice, boiling of water. मतलब ये प्रोसेस मेल्टिंग मतलब पूरा मेल्ट हो जाना नहीं, जब मेल्ट होना स्टार्ट हो रही है या फिर जब मेल्ट हो रही है, ठीक है, या फिर जब बॉयल हो रही है, तो उस केस में क्या है, मेल्टिंग के टाइम पे वो क्या हो रही है, सॉलिड से लिक्विड बन रही है। एक आइस क्या है, सॉलिड से लिक्विड जा रही है। लेकिन इस स्टेट में ये जो पूरे प्रोसेस हो रही है मेल्टिंग की, इसमें उसकी टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट रहती है, राइट। क्योंकि हमने पढ़ा था लैटेंट हीट में कि जितनी भी हीट दी जा रही है वो उसकी टेम्परेचर को नहीं बढ़ा रही है, ताकि उसकी मदद कर रही है क्या, स्टेट को चेंज करने में, सॉलिड से लिक्विड स्टेट में चेंज करने में वो हीट जा रही है, that is the latent heat. तो इस केस में क्या हुआ, इसकी टेम्परेचर पूरे पूरे प्रोसेस में क्या है, कांस्टेंट है, और मेल्टिंग या फिर बॉइलिंग है, स्लो प्रोसेस है। So this is example of isothermal. Adiabatic process मतलब क्विक प्रोसेस है जो कि एकदम सडन से चुटकी में हो जाए, जैसे कि bursting of, bursting of tube, cycle tube या टायर ट्यूब, ये क्या है, तुरंत इसमें से प्रेशर रिलीज हो जा रहा है, तुरंत इसमें से इसकी वॉल्यूम जो है ए-, अंदर एयर की जो वॉल्यूम है फटाक से खाली हो रही है, राइट। तो प्रेशर वॉल्यूम का चेंज हो रहा है, सडन चेंज हो रहा है, तो ये क्विक प्रोसेस है, हम इसे कहेंगे क्या, iso, sorry adiabatic process. Okay, now बात करते हैं आइसोबैरिक प्रोसेस की। आइसोबारिक प्रोसेस क्या होती है, जहां पे प्रेशर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है, वो Thermodynamic process जहां पे प्रेशर कांस्टेंट हो वहां पे हम क्या लिखेंगे, isobaric process. Okay, isobaric process. Isochoric process, the process in which volume is constant, volume is constant और वेरी नेग्लिजिबल, uh, और नेग्लिजिबल डिक्रीज इन वॉल्यूम। अगर बहुत ही नेग्लिजिबल डिक्रीज या इंक्रीज इन वॉल्यूम हो रहा है तो हम उसे कहेंगे क्या, आइसोकोरिक प्रोसेस। बात करते हैं साइक्लिक प्रोसेस की। साइक्लिक प्रोसेस एक ऐसी प्रोसेस है कि देखो प्रोसेस इनिशियल स्टेट, देखो हम प्रोसेस को किस तरह से कर सकते हैं, एक इनिशियल स्टेट है, एक फाइनल स्टेट है, राइट। तो अगर मैं मेल्टिंग ऑफ आइस की बात करूं तो इसकी इनिशियल स्टेट क्या है, आइस क्यूब। प्रोसेस मेल्टिंग होने के बाद वो उसकी फाइनल स्टेट क्या हो गई, वाटर हो गई, राइट। तो इसमें इनिशियल और फाइनल स्टेट आपको समझ में आया। अगर साइक्लिक प्रोसेस ये होता है कि इनिशियल स्टेट से वो प्रोसेस हुआ, कोई भी प्रोसेस हुआ, फिर वो फाइनल स्टेट को पहुँचा, फिर वापस से फाइनल से इनिशियल स्टेट को पहुँच गया, अगर इस तरह का कोई प्रोसेस हो रहा है तो उसे हम कहेंगे क्या, साइक्लिक प्रोसेस। और अगर इस तरह का नहीं हो रहा है देन उसे हम कहेंगे क्या, नॉन साइक्लिक प्रोसेस। ठीक है, cyclic process, non cyclic process clear हुआ। आइसोबारिक आइसोकोरिक का एग्जांपल मैं बता देता हूं। आइसोबारिक प्रोसेस वो है कि अगर हीटिंग ऑफ वाटर, अगर मैं वाटर के हीट कर रहा हूं, मेंटेनिंग अ कांस्टेंट या फिर मेंटेनिंग अ एटमो, जहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर को चेंज नहीं हो रही हो, राइट, मतलब at a particular atmospheric pressure में अगर आइसो, अगर मैं वाटर को हीट कर रहा हूं तो मैं उसे कह सकता हूं दिस इज, जो, जो प्रोसेस वो सिस्टम अंडरगो हो रही है that is the isobaric process. Isochoric process में क्या है, आइसोकोरिक प्रोसेस का एग्जांपल हम लिख सकते हैं कि जैसे कि आइस मेल्ट ही हो रहा हो, राइट, आइस मेल्ट हो रहा हो लेकिन इसके वॉल्यूम में जो है वो वेरी नेग्लिजिबल अगर चेंज आती है, वैसे तो नेग्लिजिबल चेंज आती है बट अगर मैं उसको हटा दूं, अगर उस नेग्लिजिबल चेंज को कंसीडर नहीं करूं तो मैं क्या जानूँगा कि वॉल्यूम जो है वो कांस्टेंट रह रही है, तो मतलब आइसोकोरिक प्रोसेस वो मैं कह सकता हूं। ठीक है, आइसोकोरिक और Isothermal में मैं सेम टाइप का एग्जांपल दिया बट ऐसा नहीं है। Isothermal में क्या है, प्रेशर वॉल्यूम दोनों चेंज हो सकता है, प्रेशर और वॉल्यूम दोनों चेंज हो सकता है बट टेम्परेचर कांस्टेंट रहना चाहिए। ठीक है, ठीक है, आइसोकोरिक। इसके अलावा एक आती है क्वासी स्टैटिक। क्वासी स्टैटिक एक वेरी स्लो प्रोसेस है, एक्सट्रीमली स्लो प्रोसेस। ठीक है, क्वासी स्टैटिक का मतलब यह है कि जितनी भी चेंजेस हो रही हो लेकिन at any instant of time मैं अगर उसे देखूँगा तो उसकी जो टेम्परेचर है वो हर जगह पे सेम मिलेगी, उसकी टेम्परेचर प्रेशर हर एक पॉइंट पे सेम मिलेगी उस सिस्टम पे। ओके, इंडिकेटर diagrams और PV diagrams ये क्या बताती है कि प्रेशर और वॉल्यूम के बीच का रिलेशन क्या है या फिर प्रेशर किस तरह से वॉल्यूम के साथ वैरी कर रही है जब कोई भी एक Thermodynamic process हो रहा हो। Thermodynamic process इसके जस्ट पहले जो हमने पढ़ा था isothermal, adiabatic, isochoric, isobaric and so on, right, ये सारे Thermodynamic process जब चल रही है तो प्रेशर और वॉल्यूम किस तरह से एक दूसरे के साथ वैरी कर रहा है या फिर किस तरह से एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। ठीक है, तो जनरली हम वाई एक्सिस में लिखते हैं प्रेशर को और एक्स एक्सिस में हम ड्रॉ करते हैं वॉल्यूम के चेंज को। को, कोई भी अगर एक सिस्टम है जो कि suppose A P one V one से बी P two V two. ये ए बी क्या है? ए है इसकी इनिशियल स्टेट, उस सिस्टम की इनिशियल स्टेट, एंड बी है उस सिस्टम की फाइनल स्टेट, राइट। तो उस इनिशियल से फाइनल स्टेप में प्रेशर और वॉल्यूम में क्या-क्या चेंजेस आए हैं या फिर प्रेशर और वॉल्यूम क्या, क्या चेंज हुआ है, वो ए PV diagram या फिर इंडिकेटर डायग्राम हमें बताता है। इसके बीच का जो स्टेट्स है वो क्या है, सिस्टम के इंटरमीडिएट स्टेप है, मतलब इनिशियल से फाइनल तक जाने के पहले जो भी इंटरमीडिएट स्टेट्स हैं वो ये हमें कर्व हमें बताएगा, ठीक है। तो वैसे ही बहुत सारे Thermodynamic process के लिए हम ये देख सकते हैं कि दिस इज Thermodynamic process का PV diagram कि आइसोबैरिक के केस में देखो ऐसा होता है। आइसोबैरिक क्या है, प्रेशर कांस्टेंट, तो अगर प्रेशर कांस्टेंट हो गया तो वॉल्यूम भी बढ़ता रहेगा, सो इसलिए ये स्ट्रेट लाइन हो गया along, uh, parallel to X axis. Isochoric में वॉल्यूम कांस्टेंट होता है, मतलब वॉल्यूम के तरफ कोई चेंज नहीं है, सिर्फ प्रेशर के तरफ चेंज है, तो ये आइसोकोरिक प्रोसेस हो गया। Isothermal और Adiabatic Process कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब इसको थोड़ा सा समझते हैं हम, Isothermal process के केस में PV diagram या फिर इसकी स्लोप कैसे आ रही है। अच्छा, स्लोप की बात करें तो स्लोप हमें बताता है क्या है कि ग्राफ कैसे बनेगा या फिर ग्राफ किस तरह से बन रहा है। ओके, तो स्लोप अगर मैं बात करूं कि अगर स्लोप, तो इस PV ग्राफ में, PV ग्राफ में स्लोप क्या होगी? स्लोप मतलब tan theta, perpendicular by base. तो फॉर अ स्मॉल सेक्शन हम डीपी डीवी लिख सकते हैं स्लोप को, राइट। अगर देखो इस आइसोबैरिक केस में क्या है, स्लोप क्या है, इसकी स्लोप कुछ हो रही है, देखो यहां पे स्लोप क्या है, dy dx, तो इसकी स्लोप हो जा रही है जीरो, राइट, क्योंकि प्रेशर ही कांस्टेंट है, इस केस में वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो इस केस में स्लोप की कोई मतलब ही नहीं होता है। बात करते हैं अगर Isothermal के केस में, Isothermal process के केस में स्लोप किस तरह से वैरी करेगी या स्लोप क्या होगी, तो उसके लिए हम क्या जानते हैं कि Isothermal process में क्या हो रहा था कि PV इक्वल्स टू कांस्टेंट होता था, बिकॉज यहाँ पे टेम्परेचर जो है इस प्रोसेस में कांस्टेंट रहता है, सो PV इक्वल्स टू कांस्टेंट। तो हम क्या यहाँ से, अ, कैसे लिख सकते हैं कि P, हम, हम, हमें क्या चाहिए, डीपी डीवी चाहिए, राइट, क्या चाहिए, डीपी डीवी। तो इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूं, डिफ्रेंशिएट करूं बोथ साइड, तो हमें क्या मिलेगा, PdV plus VdP, right, UV form में है ये, डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं, इक्वल्स टू जीरो आएगा, कांस्टेंट का differentiation zero, so PdV हमें चाहिए क्या, dp dv, right. So simply अगर मैं वीडीपी को लिखूं तो इक्वल्स टू क्या आएगा, minus P dV. Okay, now dP dV equals to minus P by V. तो ठीक है, इस तरह का स्लोप आएगा, माइनस पी बाई वी यानी कि माइनस एम एक्स, एम में क्या है, फ्रैक्शन है, तो ये सिंपली किस तरह से वैरी कर रहा है, सिंपली ये ऐसे वैरी कर रहा हूँ, राइट। ओके, वन बाई एक्स का कर्व जैसा, वन बाई एक्स का कर्व जैसा। ओके, <clears throat> अब बात करते हैं अगर Adiabatic Process को देखें, Adiabatic Process को देखें तो हमें क्या पता है, P V to the power gamma equals to constant लिखते हैं। तो फिर से डिफरेंशिएट करते हैं बोथ साइड, डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड। अगर डिफरेंशिएट करूँ तो मुझे क्या मिलेगा, P, P को कांस्टेंट रख के V का डिफरेंशिएशन यानी कि गामा V गामा माइनस वन, ठीक है, plus V to the power gamma dP। Okay, यहाँ पे एक dV भी आएगा, इक्वल्स टू क्या है, कांस्टेंट, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन होता है जीरो, ठीक है। ओके, अब देखो, अब इसको मैं थोड़ा और अरेंज करके लिखूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, देखो ये मुझे dp बाई dv चाहिए, तो dp बाई dv यानी ओ सॉरी dp dv चाहिए, तो मैं सिंपली इसे लिख सकता हूँ कि dp dv, ठीक है, ये पूरे टर्म को उस तरफ ले गया dp dv, तो ये क्या हो जाएगा, P gamma V to the power gamma minus one by V to the power gamma. अब V to the power gamma ऊपर गया तो यहाँ से कैंसिल आउट होगा, यानी कि gamma minus P gamma by V, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से देखो कि यहाँ से ये निकला क्या Adiabatic, Adiabatic Process का स्लोप, ये निकला क्या Isothermal process का स्लोप। तो Isothermal process और Adiabatic Process का गामा टाइम्स हो रहा है ना, इसके जो स्लोप्स है, स्लोप्स है वो गामा टाइम्स हो रहे हैं किसके, Isothermal process के। Isothermal process का गामा टाइम स्लोप क्या है, Adiabatic Process का स्लोप होगा। तो इसीलिए ये गामा टाइम्स यानी कि और थोड़ा नीचे से जाएगा, राइट, और इन दोनों के बीच के जो स्लोप है वो क्या है, गामा टाइम्स है। ओके, तो जब हम देखें कि इसका एक्सपेंशन जब हो रहा है, Isothermal एक्सपेंशन जब हो रहा है, तो स्लोप कुछ इस तरह से आ रहा है, ये रहा Isothermal का और ये रहा Adiabatic का।
और अगर कंप्रेशन हो रहा है, कंप्रेशन मतलब ऊपर की ओर, ये रहेगा एडियाबैटिक का, ये रहेगा Isothermal का। क्यों? क्योंकि Isothermal जितना होगा उसका गामा टाइम्स होगा एडियाबैटिक। ठीक है, समझ में आ रही है बात? इससे रिलेटेड ग्राफिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं Thermodynamics के चैप्टर में। नीट में उतना ज्यादा नहीं पूछा जाएगा, राइट, लेकिन जेई में पूछा जा सकता है। Work done in Isothermal process. अब work done in Isothermal process को समझने से पहले हमें थोड़ा सा ध्यान देना होगा इसके साइन कन्वेंशन के ऊपर। साइन कन्वेंशंस इन Thermodynamics, पूरे की पूरी Thermodynamics में जो साइन कन्वेंशन हम यूज करते हैं कि अगर work done by the system किया गया हो, मतलब ये सिस्टम ने कुछ वर्क किया है खुद से, राइट, तो इसको हम समझेंगे क्या, पॉजिटिव में, right. Work by the system तो उसको हम लिखेंगे पॉजिटिव, राइट। अगर सिस्टम के ऊपर कोई Work done किया हो तो उसे हम लिखेंगे क्या, negative. On the system, work done on the system को नेगेटिव लेंगे, ठीक है। अगर Internal Energy इंक्रीज हो रही है तो हम लिखेंगे क्या, एनर्जी अगर इंक्रीज हो रही है तो उसे हम लिखेंगे पॉजिटिव में, और अगर डिक्रीज हो रही है तो उसे हम लिखेंगे नेगेटिव में, राइट। तो इस तरह के कुछ साइन कन्वेंशंस है। हीट अगर सिस्टम में हीट दिया जा रहा है तो हम इसे लिखेंगे क्या, heat absorb by the system को लिखेंगे positive, heat released by the system को हम लिखेंगे, या फिर heat rejects, rejected by the system को हम लिखेंगे नेगेटिव में, ठीक है। समझ में आ रही बात। अब देखो वैसे ही हम अब पढ़ेंगे क्या, Isothermal process में जो Work done होती है, प्रोसेस हो रहा है तो कुछ ना कुछ Work done होगी, राइट। Work done हो रही है मतलब कुछ फोर्स तो है, तो ये सब हम समझेंगे Isothermal process में, ठीक है। तो उससे पहले हमने क्या किया, एक सिस्टम कंसीडर किया है, ये है इस सिस्टम में ये क्या है, एक पिस्टन लगा है, राइट। मतलब यहाँ पे ये जो सिस्टम है और सराउंडिंग को अलग-अलग कर दिया गया है, सच दैट कि दोनों, ये जो दोनों एंड है, दोनों वॉल्स है, यहां से कोई भी हीट एक्सचेंज नहीं हो रहा हो, यहां से कोई भी हीट एक्सचेंज नहीं हो रहा हो, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है, गैस है, ठीक है, गैस है। अब इसने कोई एक प्रोसेस किया, इस गैस को हम, हमने क्या कंसीडर किया है, one gram mole of one, sorry one One mole of ideal gas, ये हमने कंसीडर कर रखा है ideal gas, one mole of ideal gas, ठीक है। One mole of ideal gas, इसकी प्रेशर है P, वॉल्यूम है V, टेम्परेचर है T, ठीक है। अगर ये Isothermal process कर रही है और सच दैट इस प्रोसेस के बाद इसने इस पिस्टन को डेल्टा एक्स डिस्टेंस से ऊपर की ओर पुश किया, मतलब ये एक आइसोथर्मल एक्सपेंशन हो रहा है। ये गैस क्या हुई, खुद ब खुद एक्सपेंड हुई, राइट। इस, इस गैस ने क्या किया, एक्सपेंशन हुआ इस गैस का, कैसे भी हुआ वो उस पर हम नहीं जा रहे कि कैसे एक्सपेंशन हुआ, हम समझ रहे कि अगर एक्सपेंशन हो रहा है तो क्या होगा, ठीक है। इस गैस का एक्सपेंशन हुआ तो इसने क्या किया, ऑब्वियसली प्रेशर देगी तो ये ऊपर की ओर जाएगी, राइट। ये पिस्टन क्या है, ऊपर की ओर जाएगी। तो सपोज डेल्टा एक्स डिस्टेंस से या फिर डेल्टा एक्स से ये ऊपर की ओर गई dx, हम मानते हैं उसे dx स्मॉल, स्मॉल डिस्प्लेसमेंट इसका हुआ। तो इस केस में Work Done को हम कैसे लिख सक-, सकते हैं, dW equals to force into displacement, right. तो फोर्स क्या है, प्रेशर पर फोर्स क्या होती है, प्रेशर क्या होती है, देखो force per unit area, right. तो फोर्स क्या होगी, pressure into unit area, that is A. तो यूनिट एरिया किसकी एरिया, ये पिस्टन की क्रॉस सेक्शनल एरिया को हम मानते हैं ए, ठीक है। So pressure into this cross sectional area A, ये हमारा क्या आ गया, force, force into displacement dx, इसे हम लिख सकते हैं Work Done. अब एरिया इंटू डिस्प्लेसमेंट को हम वॉल्यूम जानते हैं, तो P equals to dV, dW equals to PdV, ये हमारा क्या आ गया, Work Done. क्या आ गया, Work Done. अब हम क्या जानते हैं, देखो गैस लॉ हमें क्या बताती है कि PV इक्वल्स टू होती है क्या, nRT, ये होती है। अब जहां पे n हमने कंसीडर किया है 1 मोल, तो सिंपली PV इक्वल्स टू RT हम लिख सकते हैं, राइट। PV इक्वल्स टू RT हम लिख सकते हैं। और बेसिकली ये क्या हो जाएगी, ये पूरी टर्म RT ये क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। क्यों, Isothermal process में PV इक्वल्स टू कांस्टेंट होता है, यानी कि टेम्परेचर के साथ इसका वेरी, टेम्परेचर इसमें क्या होती है, कांस्टेंट रहती है Isothermal process में। तो सिंपली हम यहां से अगर मैं V को रिप्लेस करूं या फिर P को रिप्लेस करूं तो P इक्वल्स टू मैं RT बाई V लिख सकता हूं। क्या लिख सकता हूं, P इक्वल्स टू RT by V। तो यहां पे dW इक्वल्स टू RT by V dV, ठीक है। अगर मैं दोनों तरफ इंटीग्रेशन करूं, राइट, इंटीग्रेशन करूं V1 से V2 तक, राइट। टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है और ये तो कांस्टेंट है, आर क्या है, गैस कांस्टेंट, तो ये क्या हो जाएगा, आर टी को हम बाहर लिख सकते हैं और 1 बाई वी, वी वन से वी टू डी वी हम अगर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे, हमें क्या मिल जाएगा, टोटल Work Done मिल जाएगा। So Work Done in Isothermal process, ये भी Isothermal process, ये हम कैसे लिख सकते हैं, R T log 1 by V का डिफरेंशिएशन लॉग बेस ई वी, ठीक है, क्या हो जाएगा, वी, वी वन से वी टू। सो इसे हम सिंपली V two minus V one लिखेंगे, V two minus V one यानी कि V two log V two minus V one को हम कैसे लिख सकते हैं, log V two by V one. तो सिंपली यहां पे आ जाएगी R T into log base E V two by V one, ठीक है, V two by V one. ये आ गया Work Done in Isothermal process. इसको अगर मैं बेस 10 पे लिखूं, मतलब लॉग बेस ई को अगर मैं बेस 10 में चेंज करूं तो 2.3026 RT log base 10 V2 by V1, ये मैं लिख सकता हूं in case of Isothermal process. ये Work Done होती है। ये Work Done देखो पॉजिटिव है, मतलब Work Done by the system है, ठीक है, सिस्टम ने कितना Work Done किया है, समझ में आ गई बात। अब हम क्या जानते हैं कि Isothermal process में पीवी जो है वो क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है, ये क्या है Isothermal process का case. So P one V one equals to P two V two हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहां से अगर मैं देखूं P one by P two equals to V two by V one we can write. तो अगर मैं यहां पे सब्सटीट्यूट करूं यही वैल्यू, तो W Isothermal equals to 2.3026 R T log base 10 V two by V one के जगह पे क्या लिख सकता हूं, P one by P two, P one by P two. Okay, ये हो गई। इसको मैं लॉग बेस ई में भी लिख सकता हूं, log base E P one by P two और यहां पे क्या था आर टी, ठीक है। अब देखो अगर म्यू नंबर और या फिर एन नंबर ऑफ मोल्स अगर गैस रहे, यहां पे हमने 1 मोल ऑफ गैस लिया, एन नंबर ऑफ मोल्स अगर गैस रहे तो यहीं पे क्या हो जाएगी, एन हम लिख देंगे, तो जहां जहां आर टी है वहां वहां एन हम पुट कर सकते हैं। फॉर n number of gas और for n mole of gas हम कैसे लिख सकते हैं, W I S O equals to N R T log E V two by V one या फिर P one by P two. ठीक है, समझ में आ गया। This is the work done in case of isothermal process. Work done in adiabatic process, work done in adiabatic process को हम कैसे समझेंगे, just like the previous one जहां पे हमने समझा था Isothermal process को, तो यहाँ पे भी इस तरह से Work done लिखेंगे। बट Adiabatic process में हम क्या लिखेंगे, हम कंसिडर करेंगे कंप्रेशन को। तो सपोज करते वही गैस रखी है जिसकी टेम्परेचर है टी, प्रेशर है पी, वॉल्यूम है वी। अब क्या किया गया, Work done किया गया कुछ इस तरह से कि ये गैस क्या हो गई, ये कंप्रेस हुई है। कंप्रेस होने, होने से क्या हुआ कि ये जो पिस्टन है ये नीचे की तरफ आ गई by a small displacement of dx displacement से नीचे की ओर आ रही। तो अब जो Work done हुआ है उसको हम समझेंगे। तो dW इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, फोर्स यानी कि pressure into area of the piston, cross section of the piston, और ये रहा डिस्प्लेसमेंट, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ये क्या हो गया, Work done. ठीक है, अब देखो इसे हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, that is P dV। ये dV क्या है, infinitesimally decrease in volume, मतलब बहुत ही स्मॉल डिक्रीज इन वॉल्यूम है ये dV। Isothermal केस में ये इंक्रीज इन वॉल्यूम था, ये जो V था ये infinitesimally increase in volume, small increase in volume था। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक्सपेंशन हुआ था, एक्सपेंशन को कंसीडर किया था, यहाँ पे हमने कंप्रेशन को कंसीडर किया है। ठीक है, अब देखो dW इक्वल्स टू ये होती है। एडियाबैटिक के केस में हम क्या जानते थे कि P V to the power gamma equals to constant. ठीक है, ये हम जानते हैं, तो कोई, कोई भी एक कांस्टेंट हम अगर कंसिडर कर लेते हैं के, ठीक है, तो अगर देखो P को हम कैसे लिख सकते हैं, K V to the power gamma, इस तरह से हम लिख सकते हैं K V to the power gamma. अब यहां पे पुट करो, so dW equals to K V to the power gamma dV। ठीक है, फिर से इंटीग्रेट किया जाए, कैसे करेंगे, V1 से V2 तक, तो इंटीग्रेट करने के बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, K एक बाहर निकल जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, V to the power gamma minus one by gamma minus one, ठीक है, बाय गामा माइनस वन। ओके, ये इंटीग्रेशन में आता है ना, ये गामा का वन बाय गामा का इंटीग्रेशन क्या होगा, minus, okay sorry minus gamma है ना, तो वन माइनस गामा आएगा, ठीक है, देखो छोटा सा एरर हो गया था, क्या था एरर? देखो एरर ये हुआ था कि ये क्या हो रहा है, K V to the power minus gamma D V, V one से वी टू तक, माइनस गामा का V to the power minus gamma का इंटीग्रेशन कैसे होगा, K V to the power minus plus one gamma plus one minus gamma plus one, ठीक है, by minus gamma plus one, ठीक है, और इसमें लग रहा है क्या, we one से we to, sorry ये माइनस नहीं आएगा, ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, K V to the power one minus gamma by one minus gamma V one से we to, ठीक है, ये हो जाएगा क्या इंटीग्रेशन। यहां से हमें क्या मिल गया, डब्ल्यू एडियाबेटिक, ठीक है। अब देखो के के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, आर टी लिख सकते हैं, राइट, के के जगह पे आर टी लिख सकते हैं, बट ऐसे डायरेक्टली आर टी नहीं लिख सकते, हमें यहाँ पे थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे अगर मैं सिंपली वही अगर राम कहानी लिखूं कि इसका इंटीग्रेशन आगे कैसे होगा, तो v के जगह पे हमने v two minus V one put करना है, right, v two minus V one put करना है, यानी कि v two to the power one minus gamma k into v two to the power one minus gamma plus, uh, minus k into v one to the power one minus gamma by one minus gamma, ऐसे करके लिखेंगे। फिर वही करेंगे कि P one V one equals to P two V two, यानी कि P one V one to the power gamma equals to P two V two to the power gamma, इस तरह से हम लिखेंगे। तो ऐसे पूरा सॉल्व करके हमें जो मिलेगा Adiabatic Process का Work done, वो क्या आ जाएगा, R by gamma minus one T one minus T two, ठीक है। ये क्या आया, Work done in Adiabatic Process, R by gamma minus one into T one minus T two, ठीक है। तो ये आ गया Work done in Adiabatic Process। अब अगर T one is greater than T two होता है तो क्या हो जाएगी, Work done जो है वो मिलेगी क्या हमें, पॉजिटिव, ठीक है। If T two is greater than T one अगर ऐसा होता है तो Work done हमें क्या मिलेगी, नेगेटिव, ठीक है। समझ में आ रही है बात। अब देखो जब T one is greater than T two तब हम क्या देख रहे थे कि Work done पॉजिटिव हो रहा है। Work done पॉजिटिव का मतलब है एडियाबेटिक एक्सपेंशन, एडियाबैटिक एक्सपेंशन। और Work done नेगेटिव का क्या मतलब है? एडियाबैटिक कंप्रेशन या फिर कंप्रेस, जब गैस कंप्रेस्ड हो रही है। Thermodynamics में आगे बढ़ेंगे तो हमें तीन और Terms के ध्यान में रखना होगा। एक क्या है? Heat, internal energy and work, ठीक है, heat, internal energy and work, ठीक है। तो अगर देखते हैं कि हीट तो हमें पता ही है कि क्या होती है, कि कितनी अमाउंट ऑफ उसमें एनर्जी हम डाल रहे हैं, हीट एनर्जी डाल रहे हैं या फिर कितनी अमाउंट वहाँ से हीट एनर्जी निकल रही है, ठीक है। अब और बात करते हैं Internal Energy की। Internal Energy क्या है? देखो हीट तो हम जानते हैं, Internal Energy क्या है कि एक अगर सिस्टम है, यहाँ पे बहुत सारे ढेरों सारे मॉलिक्यूल्स है, छोटे-छोटे पार्टिकल्स है, ठीक है, इनके बीच का जो एनर्जी है वही है, इनके आपस में जो एनर्जी ये अटेन कर रही है, right, that total energy is called internal energy. और भी मैं अच्छे से समझाता हूं कि देखो एक अगर मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल के पास क्या है, ये क्या कर सकती है, अगर एक सिस्टम में मैं रख दूं तो ये क्या चुपचाप रहेगी, गैस मॉलिक्यूल नहीं रहेगी, राइट। ये क्या करेगी, तुरंत मोशन करते रहेगी, कुछ ना कुछ मोशन करेगी। मतलब वो मोशन किस पे डिपेंड करती है, इसके डिग्री ऑफ फ्रीडम पे। डिग्री ऑफ फ्रीडम हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस के टी जी में, ठीक है। तो देखो उस पे हम नहीं जाते कि कितने तरह का मोशन कर सकती है, ये हम समझ रहे हैं कि ये कुछ ना कुछ मूवमेंट करेगी। मूवमेंट मतलब या तो ये ट्रांसलेशनल मोशन कर सकती है, रोटेशनल मोशन कर सकती है, या वाइब्रेशनल मोशन कर सकती है। वाइब्रेशनल मोशन मतलब एक मीन पोजीशन को फिक्स रख के उसके टू एंड फ्रो मोशन करने को कहते हैं क्या, वाइब्रेशनल मोशन। ओके, तो एक मॉलिक्यूल इतना सारा मोशन कर सकती, तो इसकी कुछ काइनेटिक एनर्जी ऑब्वियसली होगी, rotational kinetic energy, translational kinetic energy, vibrational kinetic energy. तो सारे का सम करे तो मुझे एक मॉलिक्यूल का कुछ एक काइनेटिक एनर्जी मिलेगा, ठीक है। फिर जाके इसके मॉलिक्यूलर कॉन्फ़िगरेशन के वजह से किस पोजीशन पे है, कहां पे है, इस वजह से एक इसकी मो-, प-, पोटेंशियल एनर्जी होगी। पोटेंशियल हम, एनर्जी हमने कहा था कि वो कॉन्फ़िगरेशन के बेसिस पे लिखा जाता है कि अगर पोजीशन कहां पे है पोटेंशियल एनर्जी, हम ऐसे ही लिखते हैं। तो इसकी एक मॉलिक्यूल की एक काइनेटिक एनर्जी होगी कुछ, और कुछ पोटेंशियल एनर्जी होगी। तो वैसे ही इतने सारे मॉलिक्यूल्स है, इनके बीच में भी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस है, राइट। तो काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स का एक साथ में हम क्या कहेंगे, अगर सम करें सबका तो हम उसे कहेंगे क्या, Internal Energy. Internal Energy को लिखा जाता है U, and it is kinetic energy, मतलब total kinetic energy plus total potential energy. इस काइनेटिक एनर्जी में क्या-क्या हो सकते हैं, translational kinetic energy, rotational ठीक है, और क्या वाइब्रेशनल। तो इसे हम लिखते हैं क्या, यूके, यूनाइटेड किंगडम नहीं, यूके यानी कि kinetic energy, total kinetic energy. और फिर आती है क्या यूपी, उत्तर प्रदेश नहीं, पोटेंशियल एनर्जी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, पोटेंशियल एनर्जी क्या किसकी होती है, due to the molecular configuration, ठीक है, due to the molecular configuration. अब बात करते हैं अगर आइडियल केस में कंसीडर करूं, आइडियल गैस के केस में, कि अगर गैस मेरा जो है वो हमने कंसीडर किया क्या, आइडियल गैस। आइडियल गैस में क्या होगी, जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस है उसे हम नेग्लेक्ट कर देते हैं। आइडियल गैस में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस को नेग्लेक्ट करते हैं। ओके, तो इस वजह से कोई Work done नहीं, Work done नहीं तो कोई पोटेंशियल एनर्जी नहीं। तो यानी कि आइडियल गैस के केस में U is equals to UK, and UK is totally dependent, depends on temperature। ठीक है, ये कौन सा केस है, आइडियल गैस का। रियल गैस में क्या होता है कि जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस है उसे हम नेग्लेक्ट नहीं करते, इसलिए जो टोटल एनर्जी होती है internal energy, that is UK plus UP हम कह सकते हैं। Okay, UK plus UP, and this total energy depends on both temperature and volume. ठीक है, टेम्परेचर और वॉल्यूम दोनों पे डिपेंड करता है, ये सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। तो यहाँ से हमें ये सीखने को मिलेगा या फिर इतना हम दिमाग में रख सकते हैं कि आइडियल गैस के अगर मैं Internal Energy के साथ खेलना चाहूँ, मतलब आइडियल गैस को किसी सिस्टम में आइडियल गैस है उसके Internal Energy को मैं चेंज करना चाहूँ तो किसको चेंज कर सकता हूँ, मैं टेम्परेचर को चेंज कर सकता हूँ। टेम्परेचर को चेंज करने से Internal Energy में चेंजेस आएँगी। ओके, समझ में आ रही है बात। फ़र्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics, देखो फ़र्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics बहुत ही इंटरेस्टिंग है और जितना ये टफ आप समझते हो ना कि फ़र्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics, उतना कुछ है ही नहीं इसमें। बहुत ही सिंपल सा लॉ है, मैं चुटकियों में आपको समझा दूँगा। देखो क्या होती है, पहले तो अगर मैं एक सिस्टम को कंसिडर करता हूं, फिर से वही पिस्टन वाली बात, ठीक है। देखो एक सिस्टम को मैं कंसिडर करता हूं एक एनक्लोज सरफेस में, सच that कि ये एनक्लोज्ड है, एक पिस्टन लगा हुआ है यहाँ पे, और इसके वॉल्स जो है वो भी नॉन कंडक्टिंग है। नॉन कंडक्टिंग का मतलब ये हो जा रहा है कि इसको सराउंडिंग से कोई लेना देना इसका नहीं है, सिवाय एक जगह के जो इसका नीचे का बेस है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है गैस, कोई भी एक क्या है, गैस है। और ये पिस्टन क्या है, ये भी फ्रिक्शन लेस पिस्टन है, मतलब जो एनर्जी है इसके फ्रिक्शन में नहीं जा रही है, ठीक है। तो ये फ्रिक्शन लेस पिस्टन जो कि ऊपर नीचे मूव कर सकती है। अब हमने क्या किया कि अगर मैं नीचे इसे हीट करूं, ठीक है, इसकी नीचे मैं आग लगाता हूं, आग मतलब क्या, बर्नर लगाता हूं एक, ठीक है, इसको मैं अगर नीचे से हीट करूं तो हम क्या जानते हैं, कॉमन सेंस क्या कहता है कि if this system is heated, तो पहले हम इतना कंसिडर करते हैं, considering a gas, ideal gas enclosed in a system where the piston and the walls are non-conducting and the piston is movable such that frictionless movement is happening. ठीक है, इतना हमने समझ लिया। S X except, except this wall, ठीक है, इस वॉल को, ये नीचे की जो बेस है इसको छोड़ के बाकी सारा क्या है, नॉन कंडक्टिंग है, मतलब सराउंडिंग से कोई लेना देना नहीं है। ओके, नाउ अब देखो कि अगर हीट इस पे पड़ेगी, सपोज करते हैं कि D Q amount of heat supply हुई है, हीट सप्लाइड, ठीक है, तो ये हीट क्या क्या करेगा, हीट से ये क्या हो सकती है। तो कॉमन सेंस हमारा क्या कहता है, कॉमन सेंस क्या कह रहा है कि ये पिस्टन गैस को अगर मैं हीट करूं तो वो क्या होगी, एक्सपैंड होगी। अगर ये एक्सपैंड होना चाहेगी तो यहां पे कहां कैसे एक्सपैंड हो सकती है कि क्यों ये पिस्टन पे कुछ प्रेशर अप्लाई करेगी तो ये पिस्टन ऊपर की ओर मूव कर जाएगा। तो पहला हम ये कर सकते हैं या फिर ये हम कॉमन सेंस से लिख सकते हैं दैट पिस्टन मूव्स अप, ठीक है, पिस्टन जो है वो ऊपर की ओर मूव करेगी, थोड़ी सी भी डीएक्स मूव की, कुछ भी डिस्टेंस मूव की, but pistons will move up. दूसरा हम क्या देख सकते हैं कि जो भी गैस है, सपोज अगर टेम्परेचर टी पे है, हीट पड़ने पे उसकी टेम्परेचर भी इंक्रीज होगी, सो टेम्परेचर गैस इंक्रीजेस, ठीक है, ये दोनों हमने कॉमन सेंस से लिखा है कि ये ये हो सकता है, या फिर ऑब्जर्वेशन भी आप करोगे तो यही होगा। ठीक है, अब देखो पिस्टन अगर ऊपर मूव किया है, इसका मतलब क्या हुआ कि गैस ने कुछ Work done किया, गैस ने कुछ Work done, so that means work is done by the gas. ठीक है, अब थोड़ा ध्यान से इस सेंटेंस को पढ़ेंगे जब भी thermodynamics में हम Work done, Heat या फिर किसी भी वेरिएबल्स की बात करेंगे। Work done by the gas, ठीक है, अभी इतना आप जान के रखो, फिर मैं बाद में बताता हूं। और temperature of gas is increase, तो टेम्परेचर किस पे डिपेंड करती है, हमने इससे पहले ही पढ़ा था Internal Energy पे। अगर आइडियल गैस है तो टेम्परेचर उसके Internal Energy को क्या करेगा, बढ़ाएगा, या फिर Internal Energy पे डिपेंड करती है। अगर टेम्परेचर बढ़ रही है that means Internal Energy will decrease, Internal Energy sorry increase, not decrease, increase. ठीक है, तो अगर मैं एनर्जी कंजर्वेशन से लिखूं तो मैं सिंपली लिख सकता हूं if D Q amount of heat is, अच्छा डेल क्यू लिखते हैं फॉर अ वेरी, सपोज करते हैं डेल क्यू है, ठीक है, डेल और डी में क्या अंतर है, देखो डेल डेल्टा ये लिखते हैं डेल क्यू, डेल और डी में ये अंतर है कि ये बहुत ही डी जो है वो बहुत ही इनफाइनाइट सिमिलली स्मॉल हीट के लिए हम लिखेंगे। ठीक है, तो फिलहाल डेल क्यू लिखते हैं, फिर अगले वाले स्टेप में मैं बताऊंगा। So del Q equals to total energy, इसकी जो Heat एनर्जी है वो किस किस चीज में गई, वो एक Work done किया, work is done by the gas, so del W, right, इतना Work done किया, प्लस डेल यू अमाउंट से Internal Energy को इंक्रीज किया। For very infinite small amount of heat d Q हम इसे लिख सकते हैं d Q equals to d W plus d U, and this is the law, first law of thermodynamic का इक्वेशन। ठीक है, बस यही है। तो एक तरह से अगर देखा जाए thermodynamics का जो फ़र्स्ट लॉ है वो हमें एनर्जी कंजर्वेशन के बारे में बताता है, राइट। किसके बारे में? एनर्जी कंजर्वेशन के, कि जो Heat एनर्जी सप्लाई की गई है गैस में वो क्या कर रही है, वो इस गैस की Internal Energy को बढ़ा रही है, साथ ही साथ ये गैस कुछ Work done कर रहा है। ठीक है, इतना समझ में आया। अब देखो work done by the gas, इसे हम लिखते हैं पॉजिटिव, कुछ भी होगा फिजिक्स में, कुछ भी होगा जो सिस्टम कर रही है तो उसे हम लेंगे पॉजिटिव, जो सिस्टम के ऊपर हो रहा है उसे हम लेंगे क्या, negative. So work done by the gas और by the system is positive. अभी आना देखना आपको केमिस्ट्री में अर्पित सर अभी बताने वाले हैं कि work done by the system जो है वो नेगेटिव होता है, but work done on the system वो पॉजिटिव होता है। ठीक है, तो उनकी बात मत सुनना, मतलब सुनना जब केमिस्ट्री पढ़ना तो उनकी बात सुनना, क्योंकि फिजिक्स और केमिस्ट्री में ना कन्वेंशन जो है वो यहाँ पे thermodynamics के केस में थोड़ा सा ऑपोजिट हो जाता है। कैसा कि work done by the system physics में कंसीडर किया जाता है इज पॉजिटिव, एंड केमिस्ट्री में इसका ऑपोजिट हो जाता है, जो कि आपको अर्पित सर बताएँगे कि work done by the system होगा negative, work done on the system होगा पॉजिटिव। तो ठीक है, अभी हम तक यही समझेंगे। साइन कन्वेंशन में पहले भी बताया था कि अगर गैस कुछ वर्क कर रहा है मतलब पॉजिटिव है, या फिर सिस्टम कुछ वर्क कर रही है मतलब पॉजिटिव है, सिस्टम पे कुछ वर्क हो रहा है, सिस्टम के खिलाफ कुछ वर्क हो रहा है तो वो नेगेटिव है। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो यही था फ़र्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics. ठीक है, साइन कन्वेंशन को एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। साइन कन्वेंशन से पहले मैं अगर thermodynamics का मैं सिग्निफिकेंस देखूँ तो क्या होगी thermodynamics का significance, I mean first law of thermodynamics का सिग्निफिकेंस ये क्या बता रही है कि Work done जो है वो क्या हो रही है, डी यू, सॉरी डी डब्ल्यू, ठीक है, ये लिख सकते हैं हम। ओके, अब देखो क्या होगी कि इससे हम क्या समझ सकते हैं कि अगर किसी मशीन से, किसी सिस्टम से, कोई भी मैक्रोस्कोपिक सिस्टम से अगर मैं कुछ उससे वर्क करवाना चाहता हूँ तो वो खुद ब खुद वर्क नहीं करेगी। उस Work done, वो मैं चाह रहा हूँ कि एक सिस्टम है, कोई मशीन है, कोई मैक्रोस्कोपिक सिस्टम है, वो एक वर्क करे, राइट, कुछ Work done करे, उसके लिए मुझे उसे एनर्जी देनी पड़ेगी, तभी जाके वो वर्क कर पाएगी। इस, ये जो फ़र्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics है ये हर केस में वैलिड होता है। ठीक है, तो ये थी इसकी सिग्निफिकेंस। ओके, नाउ एक्चुअली अगर देखा जाए तो ये क्या है, ये एक रीस्टेटमेंट ऑफ रीस्टेटमेंट है, एक नए तरह का स्टेटमेंट है, लेकिन बताता क्या है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को ही बताता है। ठीक है, अच्छा साइन कन्वेंशन की अगर बात करें फिजिक्स के केस में, देखो अर्पित सर अलग बताएँगे, Work done by the system by the gas, इसे हम लेंगे क्या, पॉजिटिव। ठीक है, बाय द गैस को क्या लेंगे, पॉजिटिव। अगर गैस एक्सपैंड हो रही है तो उसे हम लेंगे क्या, पॉजिटिव। अगर कंप्रेस्ड हो रही है तो उसे हम लेंगे नेगेटिव। ठीक है, work done on the system अगर हो रहा है, work done on the gas, तो इसे हम लेंगे क्या, नेगेटिव। ओके, और क्या हो सकती है, अगर Internal Energy इंक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो रही है तो इसे हम लेंगे पॉजिटिव। अगर Internal Energy डिक्रीज हो रही है तो इसे हम लेंगे नेगेटिव। तो these are the simple convention, uh, sign conventions जो कि यूज होता है सिर्फ फिजिक्स में। ठीक है, इसे ध्यान रखना है, केमिस्ट्री में अलग हो जाता है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब अब बात करते हैं application of first law of thermodynamics isothermal process के केस में इसका क्या एप्लीकेशन हो रहा है। तो according to first law of thermodynamics we can write dQ equals to dU plus dW। हम ये जो एप्लीकेशन देख रहे हैं इसमें हम हर एक प्रोसेस में हम ये चेक करेंगे कि Internal Energy में क्या चेंजेस आ रही है। तो अगर मैं देखूं कि Internal Energy पे dQ, internal energy in case of isothermal process, अगर Isothermal process की तरफ देखा जाए तो Internal Energy जो है वो डिपेंड करती है किस पे, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। But iso not only in case of isothermal process but in all process internal energy क्या हो रही है, डिपेंड कर रही है किस पे, टेम्परेचर पे। अगर आइडियल गैस है तो ठीक है, यहाँ पे आइडियल गैस ही कंसीडर किया हुआ है। अब अगर Isothermal process में एग्जैक्टली क्या हो रहा है कि टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट हो रही है, तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो Internal Energy यानी कि डीयू में कोई चेंज आएगा, नहीं आएगा, राइट। ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जो भी हम हीट डालेंगे डीक्यू, वो पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, डीडब्ल्यू हो जाएगा। तो Isothermal केस में dQ इक्वल्स टू dW। अब इसका मतलब क्या होता है कि अगर एक सिस्टम आइसोथर्मली अगर इसका एक्सपेंशन हो रहा है तो ये कुछ Work done करेगी और वो Work done डायरेक्टली रिलेटेड होगा किसके, हीट के, Heat energy के, dQ अमाउंट ऑफ हीट के। ओके, अगर ये किस केस में हुआ, अगर एक्सपैंड कर रही है तो, अगर आइसोथर्मली ये कंप्रेस हो रही है तो dQ अमाउंट ऑफ हीट ये रिजेक्ट करेगी अपने आप से, मतलब it will release dQ amount of heat from the system. ठीक है, dQ अमाउंट ऑफ हीट अब्सॉर्ब हुआ तो इसने Work done किया। ये कौन सा केस हो सकता है, ये हो सकता है Isothermal एक्सपेंशन का। ठीक है, क्योंकि ये पॉजिटिव है। अब देखो Isothermal जो, आ, कंप्रेशन होगा, अगर ये गैस आइसोथर्मली कंप्रेस हो रही है तो क्या होगी, इसका उल्टा होगा, मतलब dW Work done होगा on the system, मतलब सिस्टम पे कुछ Work Done किया जाएगा, साथ ही साथ it will reject dQ amount of heat. तो अगर Adiabatic Process की बात करूँ कि यहाँ पे फ़र्स्ट लॉ कैसे अप्लाई हो रहा है या फिर इसका एप्लीकेशन क्या होगा, Adiabatic केसेस में हम क्या जानते हैं कि dQ जो है वो जीरो होता है। मतलब Adiabatic Process यही होता है कि वहाँ पे हीट ट्रांसफर को अलाउ नहीं किया जाता है। मैंने फर्स्ट Zeroth Law में ही बताया था कि एडियाबैटिक वॉल और डायथर्मिक वॉल क्या के बारे में। तो जो एडियाबैटिक वॉल थी वो क्या कर रही थी, हीट ट्रांसफर को अलाउ नहीं करती थी। तो Adiabatic Process में हीट ट्रांसफर अलाउड नहीं है, इसलिए जो चेंज इन हीट है dQ ये पहुँच ही नहीं पाएगा। That means dQ equals to zero. अब अगर अकॉर्डिंग टू फ़र्स्ट लॉ देखा जाए, फ़र्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics देखा जाए तो क्या हो रही है, dQ तो जीरो हो गया, ये क्या हो रही है, dU प्लस dW, यानी कि dW equals to minus du। ये हो रही है Adiabatic केसेस में। यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं कि Work Done जो हो रहा है वो तो पॉजिटिव है, बट Internal Energy डिक्रीज हो रही है, यानी कि नेगेटिव हो रही है। ठीक है, Internal Energy डिक्रीज हो रही है। आइसोवॉल्यूमिक और आइसोकोरिक प्रोसेस, आइसोकोरिक मतलब जहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट है। अगर कोई ऐसा सिस्टम है जो कि वॉल्यूम को कांस्टेंट रख के एक्सपैंड हो रहा है, right, if a gas is expanding, ideal gas is expanding, maintaining the volume at constant, okay, तो वॉल्यूम अगर कांस्टेंट है तो हमें क्या पता है Work Done जो होती है dW वो क्या होती है, PdV होती है, ये हमने पढ़ा था, राइट। प्रेशर इनटू, ये फर्स्ट पहले से ही हम पढ़ते आ रहे हैं कि Work Done क्या होगी, ये PdV होती है। तो अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो dV जो है वो जीरो हो गया, वॉल्यूम कांस्टेंट है तो dV इसका differentiation change in volume that is zero, तो Work Done यहाँ पे जीरो हो जा रहा है। तो इसका मतलब जो हीट फ़र्स्ट लॉ के, अगर फ़र्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग लिखा जाए तो dQ इक्वल्स टू क्या हो रही है, dU प्लस जीरो, यानी कि dQ इक्वल्स टू du। तो अगर कोई गैस वॉल्यूम को कांस्टेंट रख के एक्सपैंड हो रहा हो तो उसमें जो हीट दी जाएगी dQ वो पूरी की पूरी जाएगी कहाँ पे, Internal Energy को इंक्रीज करने में। That means dQ is totally been absorb by the internal energy, मतलब Internal Energy को ये बढ़ाएगी। ठीक है, बात करते हैं अगर प्रोसेस होती है मेल्टिंग की, मेल्टिंग में क्या होता है, देखो मेल्टिंग जब एक आइस मेल्ट होके क्या होती है, वाटर होती है, तो उसमें हम क्या जानते हैं कि जब उसमें अगर मेल्टिंग का प्रोसेस चल रहा है तो जो हीट है वो उसके लैटेंट हीट में जाएगी, मतलब उसके स्टेट को चेंज करने में वो हीट काम करेगी, ना कि उसके टेम्परेचर को बढ़ाएगी। ठीक है, तो उस केस में हम क्या लेते हैं, उस केस में हम जो dQ लेते हैं that is M L. So M क्या है, मास ऑफ लिक्विड, लिक्विड और एल क्या है, लैटेंट हीट, ये हम जानते हैं, ठीक है। और मेल्टिंग के प्रोसेस में और एक क्या, कौन सी चीज होती है कि वो स्टेट चेंज हो रहा होता है, तो उस केस में जो वॉल्यूम का चेंज है वो बहुत ही नेग्लिजिबल है, मतलब वॉल्यूम के चेंज को हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं, जीरो मान सकते हैं। तो इसका मतलब डी डब्ल्यू अगर देखूँ that is equals to P D V, ये क्या हो जाएगी फिर से zero, because why, since volume change is negligible, negligible, volume change जो है वो क्या है, नेग्लिजिबल है, ठीक है। तो यहां से क्या हुआ, Work done भी हो गया क्या, जीरो। तो अकॉर्डिंग टू फ़र्स्ट लॉ अगर मैं लिखूं, अकॉर्डिंग टू अगर मैं फ़र्स्ट लॉ लिखूं तो क्या हो जाएगी, D Q that is equals to M L equals to D U plus D W जो कि है जीरो। तो सिंपली हम लिख सकते हैं M L equals to D U. तो मतलब इसकी जो एनर्जी होगी, Internal Energy, वो किसके बराबर होगी, मास इनटू लैटेंट हीट के बराबर होगी, ठीक है। ये हमें क-, किससे पता चला, Melting process से। Boiling Process का अगर कंसीडर किया जाए कि Boiling Process में क्या हो रही है, तो फिर वही आप जानते हो कि बॉइलिंग में जो है वो हीट फिर से किसको चेंज कर रही है, स्टेट को चेंज कर रही है। बट यहां पे क्या Work done को हम जीरो कंसीडर कर सकते हैं? बॉइलिंग के केस में क्या ऐसा होता है? देखो बॉइलिंग मतलब क्या, लिक्विड अपने स्टेट से चेंज करके गैस में जा रही है, मतलब गैस में अगर चेंज हो रही है तो इसका वॉल्यूम थोड़ा सा इंक्रीज होता है। मतलब अगर मैं V1 को कंसीडर करूं, volume at constant pressure at some temperature, boiling point, at boiling point मैं लिखता हूं, at boiling point of boiling, ठीक है। तो बॉइलिंग जब स्टार्ट हो चुकी है, स्टार्ट होने से पहले ये V1 है, स्टार्ट होने के बाद जब स्टीम में कन्वर्ट होने लग रही है तब उसकी V2 वॉल्यूम है स्टीम, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ स्टीम ये हम लिख सकते हैं। तो इस केस में क्या होगा कि जो Work done होगी that is equals to P D V, इसे हम लिख सकते हैं P V two minus V one, right. यहां पे कौन सी वॉल्यूम है, ये सिर्फ स्टीम की वॉल्यूम नहीं है, स्टीम प्लस जो लिक्विड बची है उन दोनों की वॉल्यूम मिला के V2 है, जो कि कुछ ना कुछ ज्यादा है V1 से, ओके। अब ये हम लिख सकते हैं D W equals to P V two minus V one. तो अगर मैं फ़र्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग फिर से लिखूं, तो क्या लिख सकता हूं, M L equals to D U plus D W, D W के जगह पे P V two minus P V one, ठीक है, ये मैं लिख सकता हूं। ओके, समझ में आ रही है बात। अब देखो इसको थोड़ा और सजा के अगर मैं डी यू को लिखूं तो डी यू क्या हो जाएगी, किसके बराबर हो जाएगी, D U equals to M L minus plus P V one minus V two, ठीक है, ये मैं लिख सकता हूं। ओके, समझ में आ गई बात। यहां पे एक बात और रहती है कि ये P क्या है, ये P है कांस्टेंट प्रेशर, ठीक है, और ये जो वॉल्यूम हमने नोट किया है ना, ये इसी सेम प्रेशर पे है, मतलब प्रेशर सेम है लेकिन वॉल्यूम वेरी कर रही है, ठीक है। फ़र्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics का एक और एप्लीकेशन आता है Mayer's formula को डिराइव करना। Mayer's formula यानी कि relation between specific heats of gases, specific heats of gases यानी कि specific heat at constant pressure, CP and CV जो कि एक specific heat of gas at constant volume, इन दोनों के बीच के रिलेशन को जो CP minus CV equals to हम आर बोलते हैं ना, वो रिलेशन हम यहां से डिराइव कर सकते हैं by using the first law of thermodynamics. तो उसके लिए हम क्या कंसीडर करेंगे, देखो कंसीडर एन आइडियल गैस, कितना ideal gas, 1 gram mole of ideal gas हमने कंसीडर किया है, ठीक है। फिर से वही इंसुलेटेड सिस्टम में हमने रखा है, नीचे से हीट किया है जैसे कि पिछले केसेस में करते आ रहे हैं, ठीक है। तो वो सब मैं लिख नहीं रहा हूं, मैं बता दे रहा हूं। अब क्या किया हमने, इस आइडियल गैस को दो बार हीट करेंगे, एक बार वॉल्यूम को कांस्टेंट रख के हीट करेंगे, एक बार प्रेशर को कांस्टेंट रख के हीट करेंगे। किस तरह से कि जो टेम्परेचर चेंज है उसको हम सेम रखेंगे। तो पहले लिखते हैं let the gas is heated to a small temperature range dt, ठीक है, keeping the volume constant। Volume को हमने क्या किया, कांस्टेंट रखा। तो एक बार वॉल्यूम को कांस्टेंट रख के हीट किए तो क्या मिलेगा हमें, जो dQ मिलेगा, अगर हीट करूंगा तो dQ जो होगी वो किसके बराबर होगी, MCVDT, राइट। MCVD, MCVDT हम पढ़ते आ रहे हैं, MCVDT मतलब कि जो मास, मास क्या है यहाँ पे 1 ग्राम मोल, तो उसको नहीं लिखेंगे तो सिंपली CVDT। ये कहां से आया इस पे कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि ये हम थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं स्पेसिफिक हीट ऑफ गैस में। Okay, so dQ equals to CVDT ये हो गया। dW क्या होगा, work done, that is P dV, ठीक है। अब dV तो क्या हमने रखा है, dV को हमने कांस्टेंट रखा है, मतलब वॉल्यूम को कांस्टेंट रखा है, तो वॉल्यूम कांस्टेंट यानी कि dW हो जाएगी जीरो, मतलब चेंज इन वॉल्यूम नहीं होगा, तो जो Work done होगा वो क्या हो जाएगा, जीरो। अब अकॉर्डिंग टू अगर फ़र्स्ट लॉ देखा जाए तो dQ इक्वल्स टू क्या हो रही है, dU प्लस जीरो, तो dQ के जगह पे हम लिखेंगे CVdT equals to dU, ठीक है, और इसे मानते हैं इक्वेशन वन। अब अगर इसी सेम गैस को एट कांस्टेंट प्रेशर हम हीट करते हैं, कांस्टेंट प्रेशर एक बार हम हीट करते हैं, एक बार कांस्टेंट वॉल्यूम में हीट किया, एक बार कांस्टेंट प्रेशर में हीट किया जाए at the same temperature range dT तक, मतलब इसकी टेम्परेचर को जो इंक्रीज कर रहे हैं ना वो dt ही हो रही है दोनों ही केस में, dt dt, तो हमें क्या देखने को मिलेगा, dQ इक्वल्स टू क्या हो जाएगी, CP dt, ठीक है। और इस केस में Work done क्या हो जाएगा, dW equals to P dV, ठीक है। यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है इसलिए ऐसे ही रहेगा। अब इक्वेशन और वन और टू से हम क्या देख सकते हैं, यहाँ से इक्वेशन टू तो मैं निकाला नहीं हूं अभी, देखो यहाँ से हम निकालेंगे क्या, इसको हम पुट करेंगे फ़र्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics में। So according to first law star star, मतलब यहाँ से खत्म किया, यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है। फ़र्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, dQ यानी कि CP dt equals to किसके बराबर हो जाएगा, dU dash plus dW dash. अच्छा यहाँ पे dQ जो होगी CP dt ये तो इक्वल नहीं है ना, तो dQ dash dW dash हम मानते हैं, ठीक है, dU dash and dW dash ये हम कंसीडर किए। अब देखो CP dt क्या हो गई, equals to dU dash plus P dV, ये हमें समझ आया। अब अगर देखो एक कंसेप्चुअल बात यहाँ पे ये आती है कि अगर टेम्परेचर रेंज या फिर इंक्रीज इन टेम्परेचर जो dt है दोनों ही केस में कांस्टेंट रखे हम, मतलब कांस्टेंट नहीं मतलब जो सेम टेम्परेचर रेंज है ना, यहाँ पे भी dt इंक्रीज हो रही है, यहाँ पे भी dt इंक्रीज हो रही है, कांस्टेंट वॉल्यूम को भी जब रख रहे हैं तो टेम्परेचर हम dt बढ़ा रहे हैं, तो कांस्टेंट प्रेशर पे भी रख रहे हैं तो टेम्परेचर को हम dt बढ़ा रहे हैं। तो अगर दोनों ही केस में टेम्परेचर रेंज जो है वो सेम है, टेम्परेचर डिफरेंस सेम है, तो इसका मतलब Internal Energy भी सेम होना चाहिए। इसका मतलब क्या हो रहा है, इफ dt इज सेम, इसका मतलब du इक्वल्स टू du डैश, ये तो होना चाहिए, क्योंकि temperature depends, internal energy only depends on temperature in case of ideal gas. Okay, तो अब du के, du डैश के जगह पे हम du की जो पहले वैल्यू निकाले थे CVdt उसको पुट कर देंगे, ठीक है। तो ये था हमारा इक्वेशन टू, और इसको हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं कि CPdT Equals to D U dash के जगह पे डी यू लिखेंगे, यानी कि C V D T plus P D V, ये आ गया हमारे पास। अब देखो C P D T, C P minus C V D T लिख देते हैं simply, C P minus C V D T equals to P D V, ठीक है, ठीक है, C P minus C V D T equals to P D V. अब देखो इस इक्वेशन से कंटिन्यू करते हैं कि C P minus C V D T equals to P D V. अब according to ideal gas law ये हम जानते हैं that is PV equals to R T for 1 mole of gas. N R T होती है, एन के जगह पे 1 है तो PV equals to R T हो गया, तो PdV equals to R D T, ठीक है। तो इस PdV के जगह पे हम R D T से सब्स्टिट्यूट कर देंगे, तो यहाँ पे क्या मिलेगा, CP minus CV, sorry this is CV dt equals to RDT. So RDT RDT will cancel out and we will get CP minus CV equals to R. ये हमारा रिलेशन आ गया और इसे ही हम कहते हैं क्या, Mayer's formula. ठीक है, समझ में आ गई बात। सीपी माइनस सीवी, ये भी था application of first law of thermodynamics. CP minus CV equals to R वाली रिलेशन भी यहाँ से आ गई है। ठीक है, अब देखो सीपी माइनस सीवी, अगर यहाँ पे 1 मोल ऑफ गैस नहीं होता तो क्या ये रिलेशन चेंज होता? सोच के बताओ। अगर 1 मोल ऑफ गैस नहीं होता तो यहाँ पे हम एन लिखते हैं एन सी वी डी टी, और यहाँ पे भी हम एन लिखते हैं एन सी पी डी टी। ठीक है, अब देखो N C P D T, N C V D T, यहाँ पे हमने एन लिख दिया। ठीक है, तो हर तरफ में भी, दोनों तरफ में भी एन अगर लिखेंगे तो भी ये यहाँ पे भी PV equals to R T के जगह पे हमें एन लिखना पड़ेगा, तो दोनों ही इक्वेशन में एन एन आएगा, दोनों तरफ में एन आएगा, तो एन विल कैंसिल आउट। मतलब अगर एन मोल ऑफ गैस भी रहा, if N moles are there, N moles को भी अगर कंसिडर करेंगे तो भी इक्वेशन क्या है, सेम आएगा, इक्वेशन विल बी सेम। मतलब सीपी के जगह पे यहाँ पे एन लिखना पड़ता, सीवी के जगह पे एन लिखना पड़ता, और PV equals to NRT, तो यहाँ पे भी एन लिखना पड़ता, तो दोनों तरफ एन को कॉमन लेके हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो एन मोल्स, मोल्स के लिए भी क्या हो जाएगा, सेम इक्वेशन आएगा। ठीक है, अगर इसको हम मॉलिक्यूलर मास के केस में लिखे तो CP by M minus CV by M, M क्या है, molecular mass, equals to capital R by M ऐसे लिख सकते हैं, जिसे हम स्मॉल सीपी लिखते हैं minus small C V equals to small R, ठीक है। ये C P by M, C V by M को हमने small C P and small C V लिखा है, ठीक है। तो ये समझ में आ गई बात स्टूडेंट्स। यहाँ पे हमारा दूसरा पार्ट खत्म होता है Thermodynamics का, जहाँ पे हमने first law of thermodynamics, zeroth law और उसके एप्लीके-, फ़र्स्ट लॉ के एप्लीकेशन को समझा है। आगे आपसे मिलेंगे थर्ड पार्ट में ऑफ द Thermodynamics. तब तक LearnoHub के साथ बने रहिए, क्योंकि LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है। So thank you very much for joining and have a great day.